पंद्रह। काल और वाच्य। काल, पढ़िए और समझिए। ईशाना और आदित्य विद्यालय जा रहे हैं। ये दोनों एक ही कक्षा में पढ़ते हैं। ईशाना, आदित्य, तुम कल विद्यालय क्यों नहीं आए थे? आदित्य, कल मुझे बुखार था, इसलिए नहीं आ सका। ईशाना, आज विद्यालय में खेल प्रतियोगिता होगी। आदित्य, अरे वाह, मैं उसमें ज़रूर भाग लूँगा। उपरोक्त वाक्यों में प्रयुक्त रंगीन शब्दों, जा रहे हैं व पढ़ते हैं से कार्य के चल रहे समय में होने का, आए थे, था व आ सका से बीते हुए समय में होने का तथा होगी व लूँगा से आने वाले समय में होने का बोध हो रहा है। ये सभी शब्द क्रियाओं के घटित होने का काल प्रकट कर रहे हैं। क्रिया के जिस रूप से उसके होने या करने का समय पता चलता है, उसे काल कहते हैं। काल के भेद। काल के तीन भेद होते हैं। एक, वर्तमान काल। दो, भूतकाल। तीन, भविष्यत काल। एक, वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य वर्तमान समय में हो रहा है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे, तमन्ना गाना गा रही है, वह पढ़ रहा है। उपरोक्त वाक्यों में गा रही है तथा पढ़ रहा है क्रियाओं से कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये वर्तमान काल की क्रियाएँ हैं। दो, भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य बीते हुए समय में हो चुका है, उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे, घर में कोई आया था, नमन मैराथन दौड़ में हार गया। उपरोक्त वाक्यों में आया था तथा हार गया क्रियाओं से कार्य के बीते हुए समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये भूतकाल की क्रियाएँ हैं। तीन, भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य का आने वाले समय में होना या करना पाया जाए, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे, हम क्रिकेट खेलेंगे, मैं दौड़ में अवश्य जीतूँगा। उपरोक्त वाक्यों में खेलेंगे तथा जीतूँगा क्रियाओं से कार्य के आने वाले समय में होने का बोध हो रहा है, अतः ये भविष्यत काल की क्रियाएँ हैं। वाच्य, पढ़िए और समझिए। क, ख। वह कहानी लिखता है, उससे कहानी लिखी जाती है। तमन्ना वंदना कर रही है, तमन्ना के द्वारा वंदना की जा रही है। बूढ़ा व्यक्ति चल नहीं पाता, बूढ़े व्यक्ति से चला नहीं जाता।
उपरोक्त खंड क के वाक्यों की क्रियाएँ अपने अपने कर्ता के लिंग तथा वचन के अनुसार प्रयुक्त हुई हैं, जबकि खंड ख के वाक्यों की क्रियाएँ कर्म व भाव के अनुसार प्रयुक्त हुई हैं। वाक्यों की क्रियाओं में यह परिवर्तन वाच्य के कारण हुआ है। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि वाक्य में कर्ता, कर्म या भाव में से किसकी प्रधानता है, उसे वाच्य कहते हैं। वाच्य के भेद। वाच्य के तीन भेद होते हैं। एक, कर्तृवाच्य। दो, कर्मवाच्य। तीन, भाववाच्य। एक, कर्तृवाच्य। जिस वाक्य में क्रिया कर्ता के लिंग और वचन के अनुसार प्रयोग की जाती है, उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। जैसे, मोहन सो रहा है, नाई बाल काटता है। उपरोक्त वाक्यों में कर्ता के लिंग व वचन के अनुसार ही क्रियाओं का प्रयोग किया गया है, अतः ये कर्तृवाच्य है। यह भी जानो, कर्तृवाच्य में अकर्मक तथा सकर्मक दोनों प्रकार की क्रियाओं का प्रयोग किया जाता है। दो, कर्मवाच्य। जिस वाक्य में क्रिया कर्म के लिंग और वचन के अनुसार प्रयोग की जाती है, उसे कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे, पुलिस द्वारा चोर पकड़े जाते हैं, बालक से खाना खाया जाता है। उपरोक्त वाक्यों में कर्म के लिंग व वचन के अनुसार ही क्रियाओं का प्रयोग किया गया है, अतः ये कर्मवाच्य है। यह भी जानो, कर्मवाच्य में केवल सकर्मक क्रियाओं का ही प्रयोग किया जाता है। तीन, भाववाच्य। जिस वाक्य में क्रिया का संबंध कर्ता या कर्म से न होकर भाव से होता है, वहां भाववाच्य होता है। जैसे, बीमार व्यक्ति से चला नहीं जाता, रचना से हंसा जाता है। उपरोक्त वाक्यों में भाव के आधार पर क्रियाओं का प्रयोग किया गया है, अतः ये भाववाच्य हैं। यह भी जानो, भाववाच्य में अकर्मक क्रियाओं का ही प्रयोग किया जाता है तथा कर्ता के साथ से लगाया जाता है। हमने सीखा, क्रिया के जिस रूप से उसके होने या करने के समय का पता चलता है, उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल तथा भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य वर्तमान समय में हो रहा है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि कार्य बीते हुए समय में हो चुका है, उसे भूतकाल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि वाक्य में कर्ता, कर्म या भाव में से किसकी प्रधानता है, उसे वाच्य कहते हैं। वाच्य के तीन भेद होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य तथा भाववाच्य।